बारत चिन विवाद मुद्धे पूर्व लग्दात मा फारिंग चिनी सेनाय भारते चोकिक पर कर्यू फारिंग तो भारते सेनाय जवाबी कार्य वाही करी। विडियो कॉन ने लौन आपपाना केस मां मामलो आईसी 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 आई बैंक ना पूर्व सेईयो चंदा कोचर ना पती नी धरपकड मुंबई थी दीपक कोचर नी धरपकड। देश मां कोरोनाना केस मां घणा अधिवसे आंशिक रहाच चला 24 कल लाख मां 25,022 केस तो देश मां कोल्ड रिकावरी 33 लाख में पार। अम्दावाद मां सोसाइटी ने फ्लैट मां कोविड को और्नियेटर रहिशे फरज्यात माइक्रो कंटेन्मेंट जॉन मांडे कड़क नियम नियम्भंग सामें थशे कारिया वाही। चार महिनाबाद अंदावाद मां जमालपूर एपीएमसी मार्केट शडू थशे कोविड गाइडलाइन नू कराशे पालन तो दर्रोज त्रैपन दुकानो ज खुल शे। राज्य माम अकपडी खरी दी मुद्येक रुशी मंत्रीने अद्धिक्ष्तामा बैठक पुर्वठा नियम नियम्भंग वचे उकेलाशे विवाद पुर्वठा नियम्भं ये करी तैयारी। भाजय प्रदेश प्रमुक पाडल गुजात मा कमलम खाते युवा मोर्चा साथे करशे बैठर तो टीम नू करशे माक दर्शन पुलेटिन मां सो प्रदम बात करे चिन नी अवर चन्डा विशे तो भारत चीन विवाद मुद्धे पूर्वठा लद्दाक मा चीन ने भारतिये लशकरी उपर भारतिये सेना उपर फायरिंग कर्यू छे अने तना वरता जवाब मा भारतिये सेना ये पन फायरिंग भार्तिय सेनाए पण ज़वाभी कार्य वाहीं आंते भार्तिय सेनाए पण लुच्वे सामे फाईरिंग करियों चे। अवे दिवेसने दिवेसे वधाँ वेगवनतु अने वधु विवदासपद बंतो जाए। ज्रवीबार आतनियागतना को ज्या चीनी सैनी कोई भारती चौकी उप्पर फायरिंग करें यो धुत्तु नहीं एक तरफ ज्यांप भारतने चीन वच्चेनों आजे सिमा और स्नखद्न लेने मामलों चे ते बनस्तों जाये छे समबाद वाद समबाद थी आग कोईड उकेल वामा आऊशे बैठको थाई छे वाद चित थाई छे परंदु तेरों कोईज उकेल देखात नथी करण के आर इते एक तरफ जिया वाद समबाद नी वाद थाई छे के बंदे पक्श और बंदे देश वच्चे वाद थाशे वाटा घाटो थाशे और त्यार बाद आचे सीमानो विवाद छे तयने उकेल वाणो प्रहातन करवामा आऊशे और ते भामा चिनी सैनी को द्वारा भारति पूर्वे लदधाक मा अगतना घटी कियाा चीनी सेना अहे भारत्ये चौकि क करना ए ऐ चिनी अवर चुपास। फ rubbish पर निशान टारकण करिऊ आने त्यारबाद ंभारतय चौकी उपढ़ू पर टेवह फायरिउंग करिऊ हथू तो वर्भती कार्यमा जवाभी कार्य वाहिमा भारती ये शेनाये पण फायरिउंग गटना करी हती फाइरिंग नी गटना ने अंजामा प्यों जो के हाल तो स्थीदी काबुमा होवानी बाद पन सामे आवी रही छे भारत तरफ थी चिन ने पाचा खसी जबानी पन वाद करवामा आवी छे सला पन आपवामा आव्या छे पड़न तु चिन नी अवर चण्डाई छे के जे शम्मानू नाम नथी लेता वदु माहिती आपी रहाच आमार समदादा आयूशी यागनिक आयूशी आ समग्र मामलों 45 वर्ष बाद अलेसी पर फाइरिंग नी घटना सामे आवी छे हाल मा स्थीती काबुमा छे परंद जो जणावी दैए तो आ विवाद छे सरहदीय विवाद छे सीमानों जे विवाद छे ए वदुन वदु वेग बंतो बंतो जाए छे चागरोती चीननी अवर चंडाई हजूपर यथा वजुवा मड़ी रही छे जे रिते 45 वर्ष बाद चीनी आने भारते सैनी कुरी वच्चे जी गोरी बारत है हो छे तेने लईने त्यारे अकोई जी मुद्दो छे ते वदु कई शका के विवादित बनेयों छे जेरी ते लदाख बॉर्डर पर जे भारत अने चीन ने वत्चे आजि आखी तणाउं भरी परिश्फिती हाती तेने explored गोरी बारत है हो जे रिते आखो यहां मामलो सामे आवे उचे तेने लईने अजे विवाद नू वंटोर चे वधू विखे रही रही उचे चीनी अवर चंडाई जे एक बाद एक वधू सामे आवी रही चे 45 वर्षबाद आप्रकारे बने देशों वधा चे आप्रकारे गोरिबार ने परिसिती ते चीनी सैनिकों जे तेरे अप्रतम गोरिबार करियो हतो तेelpण एक आवए उचे के पहला प्रतम गोरिबार चीन तरफ द्हों ते आर बाद वड़ तो जबाब आपता भावारत ऐ पर जे पोता फाइरिंग छे ते करियू हतू परन्तु जी रिते आखी परिसिती सरजाई चे जे चीन एक बाद एक पोता नी अवर चंडाई बताव रहे चे आखी जे सरहदी मामलो चे तेने लईने आनेक विवादों साम्यावे चे तेरे सवती महत्वनी बाबाते चे के पिस्सा साम्यावे चे एक चीन नी अवर चंडाई छती करे चे के एक तरफ तो ते वो वाटाई घाटों करवा पाटे वाद सम्भाथी आ सरहदी विश्तार उकेलवानी वातमा समर्थना पे चे अने बीजी बाजू आवे रिते भारतिये जोकिने निशान बनावी ने भारतिये सेन उपर फायरिंग करे चे अतिनी आप रतिये लागि रहे जे अनेक वकत आपरकानी जे कैश कहे के अवर चंडायों चीन कर्तू आविऊ चे ते यह सहधने लही ने आख की अगटना सामय आवीचे मामलों सामय आवे जे ते चे अब रह जिदनी आपरकानी जे का करना वर्तन थी फक्त भारत ज नहीं पर न तु अनिय देशों नी वाद केले तो ते पां टाक्ष करी रहा है छे क्या प्रकार नी अवर चंडाई जोड़ा है जोड़ा है जोड़ा है जोड़ा है जैदेव आपनु स्वागत मंतविय न्यूज मां सौथी परासर तमने इस सवाल पुछा मांगेश के एक तरफ जहरेक चिन नी अवर चंडाई सामे आवे रहे छे बीजी बाजू वाटा घाटो और वाद समवाद थी आ उकेल सरहदी विवाद नो उकेल लावानी बाद थाई रहे छे क एकलो निम्नगक्षानों आवर चंडाई था पडलू गनी सकाई चिन नू ? प्टानी वदेश नीती पोतानी सरक्षन नीती चलाताा देशनूं काम न थी , एकलो निम्नकक्षानों एकलना माटे zucchini नंए आशन हां मैसी जञए हैं आतिया पीठ मां चारो भूखवानी जी निम्नकक्षानु एटला माटे के बन्ने देशों वच्चे घणी बदी एदी संधियों छे ए संधियों साइन थाई जे मां लखाणूं छे के क्रॉस बॉर्डर फायरिंग नहीं थाई अन्ने बन्ने देशों आ वात ने सुविकारी छे छेला चालीज पिस्तालीज वरस थी निम्नकक्षानु एटला माटे पाण के ओर्स्टार जन्रल लेवल ना सइनिको अधिकारी नो वच्चे नी विटिंगो ठाई गोई एमा कंप्लीट डिसेंगेजमेंट नी चाहिना वात करे अने ए पचिवात अने साव महतोन मुद्दो चीन ग्लोबल नरेटिव जाने बदल्वान प्रहतन करतू होई के भारत यह पोतानी भूमी उपर जो पेट्रोलिंग करे तो एना उपर फायरिंग करी ने एम देखाड़ू के भारत किक्रमन करे छे यह वो भारत ने वेश्विक सरे खराग चितरवानवा प्रयास जी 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 खास के इने आ मौडी रात नी घटना के जी आरे एलेसी पर 15 वर्ष बाद फायरिंग नी घटना सामयावी चे जी डेफिनेटली कितला है एवा एग्रीमेंट्स चे में पोते त्यां चाइनीज बोर्टर उपर स्वर्व करियों चे इंटरनाशनल बोर्टर उपर ने एमारा अनुगावती के कोल पन संजो को मा फायरिंग करवानू ने ये पेलाना चार पांच प्रोटोकॉल्स चे बडले आर इतनों फायरिंग निम्नकक्षानू अने लडाईनी उसकेरणीनू वातावरान उभू करवानू आपकराच अर्ली बोर्निंग चाहा एनी अगम चेतीनी एक चिंद्नू चे जी जी चे देव आपमाई साते जोडाये आपनों खुबखुबाबार आयोशी समग्र माहिती आपनों खुबखुबाबार तो चीन अने भारत नी आजे सरहती विवाद नू मामलों चे तैनी वच्चे मोडी रात रे पूर्वे लडाख मा भारती चोकीने निशान बनावीने भारती सेना उपर फायरिंग करवा मा आवियू वर्ती जावी कार्य वाही मा भारती सेना एपन फायरिंग करी होतो जोके हाल तो स्थीती कंट्रोल मा होवानी वाद साम्याग रही छे भारत ने चिन नी वच्चे पूर्व लड़ाख मा विवाद घेरा तो जाए छे अगाव बै दीवस पूर्वेज एक बाजु भारत ना रक्षा मंत्री राजनाद सी हैं भारत चिन लड़ाख विवाद पर मौस्को मा चर्चा रक्षा मंत्री राजनाद सहीनी चीन ना समकक्ष वेव फैंग ही साथ बैठक विदेश मंत्री एस जय शंकर पन चीन साथे करीशके शे चर्चा भारत ने चीन नीवच्चे पुर्व लड़ाख मा विवाद यथावच्छे रक्षा मंत्री राजनाद सी मौस्को मा चीन ना समकक्ष वेव फैंग ही साथे उच्चस्तर या बैठक योजीशे में महिनानी शरू आत्मा शरू थायला अवरोधो बाद बनने मंत्रियों नी अपहली बैठक शे जरे नवधी 11 सप्टेंबर सुधी विदेश मंत्री एस जय शंकर मौस्को मा हशे एव मानवा मा विरोशे कि मौस्को मा चीन ना समकक्ष वांगी अने एस जय शंकर साथे वाची थैशकेशे दिल्ली ना दिल मा सरहतनी रक्षा दिल्ली नी नजर मा चीनी सैनी को ना आगामी पगला चीन ना दरेक एक्षन नू रियक्षन आपशे हिंदुस्तान नविदिल्ली मा बैठेला अधिकारियों नी मानिये तो थे वो जो आमागेशे के वास्तविक नियंत्रन रिखा पर थे वो संपोन रिथे सेना नी पीछे हट माटे बेंजिंग ना उच अधिकारियों ने मनावी शकेशे के नहीं जाएक तरफ मन्ने पक्षो गती रोधिनी स्तिमा अशे अन बैठक बाद सत्ता की अन्नेविदन करी चुक्या शे एवा मा भारत नी नजर चीन ना सैनीको ना आगामी पगला पर रहे शे साउथ ब्लैक नू मान वुशे के आवकते चीन ना संकटना समधान माटे तैमनी प्रतिबधिता आने इमांदारी ने लईने परिक्षन करवा मा आवशे खास करी ने हवे ते वो भारतिय जवानों चुशुल सक्टर मा एलेसी नी सामरिक उचाईयो पर कब जो करी दोश सेनाना कमांडरों और राजनायकों नी वच्चे शुकरवार सुधी व्यक्ती गतरुपे वाची थाई अती विदेश मंत्री अने राष्टिय सुरक्षा सलाकार न स्तर पर वाचीत वीडियो कंफरेंसिंग ना माध्यम धी थाई जो कि आ वाचीत नों कोई खास ने आवे नहीं पांच जुलाई ए एने से अजित डुभाल अने चीनना स्टेट कांसिलर अने विदेश मंत्री वाँगी इनी वच्चे वीडियो कंफरेंस थी वाचीत थाई अती अमा शरुआतना स्तर पर सेनानी वच्चे अवरोध ओचो करवानी वाध पर सहमती अपमावी हती सरकार अने सेना बनने स्तरे थी भारत चेन सरहदी अगती रोध दुर करवाना प्रयासो थे रहाश जोके अगती रोध नों अंद क्यारे अने के विरित आवशे ते चीननी नीती पराधार राखेश वीरो रिपोर्ट मंतवे न्यूज वाध करी हालमाज मरता समाचार नी समाचार मड़ी रहाचे वड़ोद राथी के जिया वेस्टन ड्रेलवे मचदूर संग ना महामंत्री नू निधन थाईवाना दुखत समाचार साम्यावी रहाचे एन एफ आई आर ना राष्ट्य उपाध्यक्ष हता जे जी माठूर सित्यासे वर्ष्टनी जैफ पए माहूर कर दादानू अवसान थाईवोछे वड़दरामा आवेला तेमना निवास थाने तेवो नू निधन थाईवोछे मौणी रातरे रदे रोग नो उहुमलो अने त्यार बाद तेवो नू दुखद अवसान थाईवोछे सेत्यासी वर्ष्टना माहूर कर दादाना अवसान थी रेल कर्मियो माँ शोक व्यापी गवोछे 55 वर्ष्ट थी तेवो रेल कर्मियो ना प्रष्टोने लईने तेवो माटे सतत कार्यशील हता रेलवे कर्मियो ये तेमना मजबूत नेता गुमाव्या छे के जे तेमना पक्ष्मा उभारेता हता तेमना सवालोने वाच्चा आपी ने तेमना सवालोना समस्याना निराकरण माटे हम्मेशा महूर करदादा अडी खम तेमनी साथे उभारेता हता तेरे सित्यासी वर्ष्णी वय तेवनु तेमना निवास्थानी दुखद अवसान थयुँछे रदे रोगनो हुमनो अने तेमा जेजी माहूर करदादानु अवसान थयुँछे वेस्टरंट रेल्वे मजदूर संगना महामंत्री रही चुक्या चे माहूर करदादा बदु माहित्य आपी राच्य मारा समदाता अमित ठाकोर अमित शुचे बदु विगत रेल्वे करमचारियों मां टेक मोटो फटको चे आ करांके छिल्ला 55 बर्सी पन वदूनों समय धाओ चे जी माहूर कर जे माहूर कर दाना फ्लम ना नाम सी जानी ता हता रेल्वे करमचारियों ना प्रस्णों न लएने खूबज शक्रिया हता रेल्वे करमचारियों ना प्रस्णों ने लएने मुंबई थी लएने बिल्ली चूथी रेल्वे विथाग मां छेहां पन रजुवाच करवा नी होए तेओ सतत करी रहा हता सतत प्रस्णों उठावी रहा हता आज मौडी राते रुखत कमा चारावया चेलेको ज़डी वाजयानी आसपास बढ़ोता मा इदोरा पार्क खाते सिवनेरी मा तेमनू जे निवास भान आवे दूचे तेमने रदै रोगनों हूमलों आवे खानगी होस्पिकल मा लई जेवा मा आवे परंतु तेओ बचिनन अज मौडी राते रदै रोगनों हूमलाने काराने तेमनू निद भान्त हैूँ तेमना जे बन्ने पूत्रों से जे पाइके कुत्र पोंची चुक चुक्या चे जेरे उदै महूर कर दिल्ली चीरवाना तेशी चीक्या चे तेह ओपन वडोध राप मोंच चेहने पपोरबा जे महुर करदा दन अवसान था हूँछे, तैननी अंतिम विधी करवा मा आऊँछे, परन्तु अत्तमा चार ने लाईने रेल्वे विभागनाची इतला बण करमा चार गयोँछे, तैनना मा एक सोक नी लागनी जा पी गईचे, तैनने गुमाद है वानू रंज तैनने था तो सित्यासी वर्ष्णी जैफ वए, जे जी महुर करदादानू अवसान था हूँछे, रदेरोगना हुमलाना करणे मोडी रातरे तेवोने होस्पिटल मा खसलाया हता, ज्या तेवोनू निदन था हूँछे, तो बपोर बाद तेवोने अंतिम संस्कार नी विधी करवा मा परन्तू, माहुर करदादाना नामती हुलामनू आ व्यक्तित्व, आ जे गुमावता, अनेक रेलकर्मच्यारियों ने दुखद अनुबव थाही रहोचे, अने रेलकर्मियों मा शोकनी लागनी व्यापि गईछे, कारण के तेवोना जे प्रश्णू हता, तेना निराकरण माहुर करदादा, तेवोनी समकक्ष तेवोनी साथे अडिखम उभा रहता हता, वादकरी हालमाज मर्दा समाचार, समाचार मडी रहा छे, अम्दावाद थी, के जा फरी एक वकत वर्सादी माहुलनों सावनों करवो पड़ी शके छे, अम्दावाद बासियोंने, जी हाँ, अम्दावाद माँ फरी एक वकत वर्सादी माहुल जोवा मर्द शे, बीजी बाजू दक्षिन गुजरात माँ छूटो चवायो तैमज भारे वर्साद जोवा मर्द शके छे, अग्यार आने 12 सप्ट्रेम्बर ना रोज, दक्षिन गुजरात माँ वर्साद वर्से तेवी उसके ताव्यक्त करम आवी चे, 12 तारीके किटला क्विस्तार मा भारे वर्साद वर्सी शके चे, राजे मा अत्यार सुधी 111 टेका जितलो वर्साद नौन दाई चुके ओ छे, एटले के सीजन करता पन वधारानों वर्साद वर्सी शुके ओ छे, येवा संजोगों मा हवामा विभाग नी आजे आगा ही छे, तेने लई ने राजे मा आगा मी समय मा पड़, वर्साद वर्सी शके चे, दक्षण गुज्रात मा अग्याराने 12 सप्टेमर ना रोज वर्साद आवी शके चे, तो अमदावाद मा पन फरी एक वकत, अमदावाद वासियों ने वर्सादी म माहुलनों सामनों करवो पड़ी शके चे, तो साउथ गुज्रात डीजेन में, डेफोर, डेफाइब को हम एक्ष्ट करेंगे की, प्यारली वाइच्परेट रेंपर देगा, डेफाइब में, साउथ गुज्रात में, आइसनलेट प्रेशस में, एक अधा जगा में, एक सरस्थ गुज्रात डेफाइब को हम एक अधा जगा में, आजगे मणडारी बैठक नी तो घांदी नगर मां मकफडी नी खरीदी माते, क्रुशी मंतरी नी अध्यक्षतामा एक बैठक मरवा जेई रही छे, के ज्यां मकफडी नी खरीदी मुद्दे आजे चर्चा विचान खांदिनगर मां आ बैठक क्रुशी मंत्री आर्सी फर्दुनी अधिक्षतामा योजावाजे रही छे, कि जैमां पूर्पठा विभाग ना अधिकार्यों पन उपस्तित रहे छे, मकफडी नी खरीदी कौन करशे ते अंगे आ बैठक मां नीर्णाई लिवाई शके छे, आसा आर्सी फर्दुनी अधिक्षतामा घांदिनगर मां आजे बैठक क्योजावाजे रही छे, जैमां पूर्पठा विभाग ना अधिकार्यों पन हाजे रहे छे, खुबच महत्मनू बनी रहे छे, कि मकफडी नी खरीदी कौन करशे ते अंगे नीर्णाई लिवामा आउशे करण के अन्न नागरीक पूर्वठा नीगमे मकफडी नी खरीदी माटे असमर्थ दाथ दर्शावे चुकी छे मधु माईती आपी राच अमार सम्मादाता सोनल अननकट, सोनल एक तरफ आजे कुरुशी प्रदान आर्सी फर्दुनी अध्यक्षता माक मकफडी नी खरीदी माटे बैठक थवाव चे त्यां बीजी बाजू, अन्न नागरीक पूर्वठा विभागे पान मकफडी खरीद के ओचो स्टाफ होवाना कारणे और नाना अबावना कारणे आवर्षे अन नागरीक पूर्वठा नीगम मकफडी नी खरीदी करी शके तेम नथी, आतालने ठीने हवे सरकार चिंतामा छे के मकफडी खरीदी कर्शे को अंबीजी बाजू, जो वाद करे तो पुर्वठा न के ओचे तेमिना तरस्ती मकफडी नी खरीदी माटे तैयारी दर्शावामा आवी चे तो साथे साथे जुचको मासोल पर मकफडी नी खरीदी करवा माटे तैयार चे एकले बननी विभागने जो चरकाल तरस्ती कामगेरी सोपवामा आवे चे तो तेवो मकफडी नी खरीद आपनों आभार तो मक्फणी नी खरीदी कौन करशे तेनों नीर नैं आजे क्रुशी प्रधार नी अधिक्ष्ता मां मणदारी बैठक मां थाई जर्षे बात अन्य महत्वना समाचार पर अमदावाथी समाचार मड़ी रहा छे कि गुजरात वन महत्सवनी होवे उजवनी थवा जै रही छे अमदावात्या समाचार गुजरात पोलीस द्वारा वन महत्सवनी उजवनी ने लेन समाचार सामे आवी रहा छे राणी पोलीस लाइन खाते आ कार्यक्रम यो जाशे जे माँ पोलीस ना राज्यकक्षाना वन महत्सवनी आयोजन करवामा आवशे गुजरात पोलीस द्वारा राणी पोलीस लाइन माँ वन महत्सवनी कार्यक्रम यो जाशे भावनगर थी महत्सवना समाचार मणी रहा छे के जिया भावनगर माँ गांजा साथे एक व्यक्ति नी एक शक्स नी धरपकड करवामा आवे छे गांजा साथे भावनगर पोलीस एक शक्स ने जलपी पाड़े हो छे एसो जीए गार्या धार ना बेला गामे रेड करी हती अने रेड नी प्रक्रिया दर्म्यान एक किलो वीस ग्राम गांजो कबजे करवामा आवे छे जी हां पोलीसे 10,000 बस्तोंनों मुद्दा माल पन गांजा साथे जप्त करे हो छे गार्या धार पोलीसे बदु तपास आ सम्मगर मामलाने रहिने हाद धरी छे भावनगर निया गटना के जी आ गार्या धार पासे थी वेला गामे पोलीसे रेड एसो जीए रेड करी अने त्याहिमा एक शक्स नी गांजा साथे त्याहिमा जी 10,000 बाविसना मुद्दा माल साथे एक शक्स नी धरपकड करी आगणी तपास हाद धरी छे अने हावे जोईए अनलॉक फोर गुजरात मा दिवसने दिवस से कुरोना पॉजिटीर दर्दी उनी संख्या मा सतत उचारो सही रही छे जरज गुजा सरकार ध्वारा खुबज महत्पना प्रगला लेवामा पन आवी रहा छे समाचार मणी रहा छे अम्दावाद थी के जा कुरोना अंगे एमसी नो महत्पनों नीर्णै लेवामा आवे ओछे अम्दावाद मा सोसाइटी फ्लैट्स अने कॉलोनी मा को ओडिनेटर फरज्यात पणे निम्वामा आवशे कांटेंडमेंगल माटे ना आज नियम हो छे ते कड़क करवामा आवेआचे इमर्जनसी सीवाई बहार निकडी नहीं शखाए जी हां तमारे इमर्जनसी काम हशे तो तमारे कोविट नाजी कौरंटाईन नाजी दर्दियो छे तैने वहार जवापर रोक लगावी देवाई छे नियम भंग थाशे तो पोलीस नी काईदा की यह कार्यवाही हाथ धरवामा आऊशे सोसाइटी, फ्लैट्स, कॉलोनी मा को ओर्डिनेटर निम्वामा आऊशे अने कंटेन्मेंट जोन माटे ना जे नियम होचे ए नियम होपन कलक करी देवायाचे अमदावाद म्यूनसिपल कॉर्परेशन नो अन्निय नै के जिया वत्ता केस ने कंट्रोल मारेवा माटे पालन करावडावा माटे स्तब्द रहशे अने जो कोई नियम नुपालन नई कारे अने भंक थाशे तो पोलीस नी कार्यवाही माटे जेते व्यक्तिये हाजर अने तैयार रहवू पड़शे अमदावाज शहेर मां सतत कोरोना संक्रमन वधी रहू छे तेरे म्यूनसिपल कॉर्परेशन ने कोरोनाना संक्रमन ने अटकावा माटे शहेर मां आवेली सुसाइटी तेमज फ्लैट मां कोवीड कॉर्डिनेटर नी निमुण करवानू सुचन कर्यू छे कोवीड कॉर्डिनेटर आवता जता तमाम लोकोए मास्क पहर्याचे के कैम तेमज सोशल डिस्टन जड़वाई ते तमाम जरूरी बाबत उनी जवाबदारी निभावशे तेरे आ मामले अमदावाद नी ओर्चिड वाइट फिल्ड फ्लैट ना चेर्मेन तेमेज सब्यों नुशू कहवू छे ते साम भड़िये जाहरात करी छे सोसाइटी मां पोतेज कोवीड कोडिनेटर रुपर आखी ने तेने जवाबदारी सोपर मावी छी आव अतने तमें करी दे जूओ छे जबसे ये कोवीड का चलू हुआ है तब से जिम्मेवारी हर एक सोसाइटी ने लिवी है और हमने भी अपने यहां पे स कुल्दी भई अमना कीदू ए प्रमाणे एवु प्रतित थाए चे के सरकारे अथवा अथोरिटी जे अथवा तो कोर्पोरोशे ने पोतानी घणी बदी जवाब दारी हो सोसाइटी तरफ आपी दिदेल छे जेमके एक बाबत एवी छे के कोई पन अहिया पॉजिटीव केस सावे एने कॉरेंटाइन करया पछी एमना छेल्ला चाउद दिवस नूं कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग सोसाइटी एक करवानू छे अन्य जानकरी सोसाइटी एक कॉर्पोरेशन ने करवानी शे शक्या छे करी शकाए पना आप जानता आशो के सोसाइटी मां जेम दरेक पदा प्रतिकारी एक एक सेवा भावी एमना रिते एमनी सेवा आपी रहा चे दरेक नूं पोता नूं काम छे सोसाइटी नो स्टाफ और सोसाइटी ना चे अवेलेबल रिसोर्सी ये लिमीटेड होई छे आजे गवर्मेंट एमनी रिते जे सारस्ता काम करी रहे चे एमा कोई कोई रिसोर्स इस अवेलेबल होता न थी सोसाइटी ने एक सब्यानी जग्या है बद्धा सब्यों पोत पोता ना ध्यान पोते राखे एवदार महत्पपुन छे अने सरकार एक गाईडेंस बद्धा ने आपे ए वात सरकार एक डारेक्ट पब्लिक ने कह भी जोई है तो ज पोता नी पन भागेदारिया कामगीरियमा करे तिवु तमाम सुसाइटी ना चेर्मेंड सेक्रेटरियों विच्छी रहा छे केमरापुष्ण वीरल व्यास साथे भाविशायत पूत मंतवे न्यूस अम्दवाद अम्दवाथी महत्वना समाचार आज थी जमालपूर शाक मार्केट नी शरुवात्थवा जाई रही छे अने आ नियम अंदरगत 53 दुकानो ज शरु थाई शके छे एपियामसी नी लेखी त्रजुवात बाद आ नीर्ण लिवामा आव्यो छे जमालपूर एपियामसी मार्केट आज थी खुल्लू मुकासे सोशल डिस्टन्स अने मास्क फरज्यात रहे शे आसाथे ज सैनिटाइजर नी व्यवस्था पण एपियामसी मार्केट मा करवामा आवे शे खरीद वेचार नी कामगीरी माटेनों समय पण नक्की करवामा आवे शे तो एक दिवसे 53 दुकानों जे खोली सका शे तेवो नीर्ण पण लिवामा आवे शे बपोरे एक थी पाच और रातरे आट थी सवार ना आट सुदी खरीदी करी शका शे मार्केट मां 157 आवन पई की 53 दुकानों रोज खुल शे बदू मायती आपी रहाचे मारा समधाता आयूशी आयूशी एपी एमसी जमालपूर मार्केट आश्ती खुल्लू थाशे नियमों ने ध्यानमा राखी ने कार्यवाही थाशे शू शे बदू विगत पिल्कुल शागरुत की अछेला अगहा समय सी एपी एमसी मार्केट जमालपूर खात्यावेलों ते बंध हतु जेरी पे लोकों छे बेपाम बने रहाया हस्ता सोशल डिक्सेंसिंग अने कोविट नी गाइडलाइन नो उलंगन करी रहा था जैनले जयानमा राखी अमदवा द्वारा लेखित बाहेंदरी अपमा मार्केट नी अंदर सोशल डिस्टेंसिंग जड़वाई रहा था मार्केट परजियात रहा था एकलूज नहीं खरीदने वेचार अर्थी आवता जिटलापन करी वैपारियों छे ते लोको पन कोविट गैडलाइन मुझा बज काम कर अनि एक समय मर्यादा पन नकी करवामा आवे चे जहाँ आज बपूरे एक थी पांच मार्केट खुलू रहे शे त्यार बाद रात ना आच्छी सवाना आच्छी खुलू रहे चे एदले कि वैली सवारे रश रहतो तो मार्केट मा तेल नेयो रहे ते माती बपूर नो समय पन हावे नकी करवामा आवे चे वन्तर पद्धा ती दुखानों खुलू खुलू दुखानों नी वाद चरली तो एक सोने सत्तावन दुखानों रहे शे रहे चे जी आयुशे समय गरमाईती बदर आपनों आभार तो आज जे जमालपूरे पीमसी मार्केट आज थी खुल रहुचे ने लेखीत बाहेंदरी बाद कोवीड गाइडलाईनी मागदर्शी का अनुसार हवे आ मार्केट पन धम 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 शे। के जहां कलक नियमोंने आधिन थाईने हवे बाग बगीचा 10 सप्टेमबर्थी जाहेर जनता माटे खुला मुका शे परन्तु आखो दिवस आ बाग बगीचा खुला नहीं रहे। काई थी अम्मलग करवामा आउशे सैनेटाइजर पन करवामा आउशे औने मास्क वगर बाग बगीचामा एकपण पब्लीक ने एकपण द्यक्ती ने प्रवेश आपपामा नहीं आवे। तो बुलेटिन महाल बसाथ लोज रजाप शो नमस्कार